नमस्कार, मैं संदीप नोखवाल आप सभी का HBN 24 news में स्वागत करता हूं। चर्चा करने वाला हूं लोकसभा चुनाव के नए उम्मीदवारों की सूची के बारे में, खासकर हरियाणा, राजस्थान व अन्य राज्यों में लगती हुई सीटों को लेकर बीजेपी के द्वारा नया सर्वे किया जा रहा है और इस सर्वे में काफ़ी चौंकाने वाले जो है आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं। किस बात का सर्वे है, बीजेपी क्यों करवा रही है, आपको बताऊंगा कि काफ़ी लोगों के मन में ये वहम होगा कि पिछले बार 2019 लोकसभा चुनाव में जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के ऐसे चेहरे देखने को मिले जिनको लोग जानते भी नहीं थे। वो क्षेत्र में वोट मांगने भी नहीं गए, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी के नाम पर उनको वोट मिले और उन्होंने जीत दर्ज की और आज लोकसभा में आज फिर से वो डिमांड कर रहे हैं कि उन्हें दोबारा से टिकट दी जाए। लेकिन ऐसा नहीं है, बीजेपी सरकार सर्वे करवा रही है किस एमपी को कितने पॉइंट मिलने चाहिए। इन पॉइंटों के आधार पर ही टिकट बांटी जाएगी, चाहे कोई भी कितना भी खास क्यों ना हो, जिसने काम किए हैं उसको ही टिकट मिलेगी। अगर हरियाणा से स्पेशली बात करूं तो हरियाणा के अंदर सिरसा एक रिजर्व लोकसभा सीट है जहां से जेजेपी भी दावेदारी कर रही है लड़ने की, लेकिन रिजर्व होने की वजह से जेजेपी को किसी न किसी को टिकट देनी पड़ेगी। चलिए अब मैं मैटर खत्म कर देता हूं। वहां पर सुनीता दुग्गल के काम कार्यों से केंद्र नेतृत्व बहुत खुश है, तो सुनीता दुग्गल की टिकट वहां पर पक्की है, उनकी टिकट बीजेपी पार्टी से कोई काट ही नहीं सकता है। ऐसे ही कुछ नेताओं की टिकट को लेकर संदेह है। हिसार की सीट पर बहुत बड़ा संदेह बना हुआ है, क्योंकि एक तो वहां पर जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कैंडिडेट है बृजेंद्र सिंह, जनता के बीच कभी वोट मांगने गए ही नहीं थे। अभी दिख रहे हैं थोड़ा थोड़ा वो कार्य करते हुए, लेकिन जनता उससे खुश नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी बात तो ये है कि उस सीट पर कुलदीप बिश्नोई जी ने दावेदारी ठोक दी है कि एमपी का टिकट मुझे दो। चलिए, वहां पर बृजेंद्र सिंह ने अच्छे काम किए होते तो भी भाजपा क्या पता कुलदीप बिश्नोई को राजस्थान से कहीं से भी टिकट दे देती एमपी की और कुलदीप बिश्नोई खुश रहते। लेकिन अब बृजेंद्र सिंह ने तो काम किया नहीं, अब हिसार से किसको टिकट दी जाए। वहीं पर कुछ अन्य लोग भी हिसार से टिकट की डिमांड कर रहे हैं। इसी बीच हिसार की सीट राजनीति का केंद्र बन चुकी है। क्यों बन चुकी है? क्योंकि हिसार की सीट से बड़े से बड़े धुरंधर चुनाव लड़ने वाले हैं। अगर सभी पार्टी अलग-अलग चुनाव लड़ती है तो हिसार की सीट से जेजेपी से दुष्यंत चौटाला जी या दिग्विजय चौटाला जी चुनाव लड़ सकते हैं। वहीं पर हिसार की सीट से कांग्रेस की तरफ से बहुत बड़ा चुनाव यहां पर हो सकता है। कांग्रेस से शायद पॉसिबिलिटी है कि दीपेंद्र सिंह हुड्डा खुद चुनाव लड़े। वहीं पर अगर भाजपा ने कुलदीप बिश्नोई को टिकट दे दिया तो मामला और भी रोमांचक हो जाएगा। अगर किसी कारणवश दीपेंद्र सिंह हुड्डा चुनाव नहीं लड़ सकते हैं तो वहां पर विधानसभा के प्रत्याशी जयप्रकाश जयपी, जिन्हें आप जानते हैं, आदमपुर से उपचुनाव लड़ा है, वो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि पूर्व में वो काफ़ी चुनाव जीत सकते हैं। कांग्रेस सरकार में पेट्रोलियम मंत्री या केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। इसी बीच आपको सबसे बड़ी चौंकाने वाली खबर तो ये है कि प्रधानमंत्री पद के लिए भी नए चेहरों की तलाश में बीजेपी है। सूत्रों के हवाले से खबर मिली है कि चुनाव जरूर प्रधानमंत्री मोदी जी के नाम पर लड़े जाएंगे, लेकिन अगर सर्वे में जेपी नड्डा आगे निकल जाते हैं तो प्रधानमंत्री जेपी नड्डा को बनाया जा सकता है, क्योंकि जेपी नड्डा के चर्चे के अंदर तक पहुंच चुके हैं। जो युवा पीढ़ी है वो चाहती है कि जेपी नड्डा को भी मौका दिया जाए। वैसे तो दावेदारी काफ़ी नेता ठोक रहे हैं, राजनाथ सिंह लगा लीजिए, वहीं पर योगी आदित्यनाथ का जब नाम उठा तो योगी आदित्यनाथ भी दावेदारी ठोक रहे हैं कि सीएम पद, सीएम तो मैंने बहुत कर लिया, मेरे को PM बनाया जाए, लेकिन योगी आदित्यनाथ को तो रोक लिया गया है, सीएम है उत्तर प्रदेश से, उनको तो रोक लिया गया है कि रुकिए, अभी प्रधानमंत्री मोदी जी रिटायर नहीं हुए हैं। और कोई चर्चा भी नहीं हो रही मीडिया में या सैटेलाइट टीवी चैनल में, आपने कोई भी कहीं पर भी चर्चा नहीं सुनी होगी। आपको बस इतना पता है कि मोदी जी के नाम पर चुनाव लड़े जाएंगे और अगले प्रधानमंत्री भी मोदी जी ही होंगे। हालांकि पॉसिबिलिटी है प्रधानमंत्री मोदी जी को फिर से PM बनाया जाए, लेकिन जेपी नड्डा एक वो चेहरा है जो देश को प्रधानमंत्री मोदी जी से भी ट्रिपल इंजन की सरकार की तरह आगे बढ़ा सकते हैं। वहीं पर चर्चा ये चल रही है कि अगर बीजेपी कमजोर पड़ती है, लोकसभा चुनाव में सर्वे हो रहे हैं, अगर बीजेपी कमजोर पड़ती है तो नया खेल बीजेपी की तरफ से खेला जाएगा। वो नया खेल ये होगा कि प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार जेपी नड्डा होंगे। मैं आज गारंटी के साथ कहता हूं कि अगर जेपी नड्डा प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार घोषित कर दिए जाए तो बीजेपी को कहीं भी वोट जाकर मांगने की जरूरत ही नहीं है। जिस प्रकार से पिछली बार मोदी जी के नाम पर वोट जनता ने दी थी, उसी प्रकार से जेपी नड्डा जी के नाम पर वोट मिलते हैं। देश के अंदर अगर आप सर्वे करवाएंगे तो 40% पब्लिक ऐसी मिल जाएगी जो जेपी नड्डा को प्रधानमंत्री देखना चाहती है। बीजेपी का वोटर ही नहीं बल्कि जेपी नड्डा को विपक्ष के वोटर भी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार या प्रधानमंत्री के चेहरे के रूप में देखना चाहते हैं। तो यही सबसे बड़ा झटका है जो मैं HBN 24 news के दर्शकों को देना चाहता था। ये अंदर की खबर है जो मैंने आपको बताई। इस खबर को लेकर आप भी विचार कर सकते हैं कि आप जेपी नड्डा को प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं, नहीं देखना चाहते। वहीं पर इस बार लोकसभा के अंदर हरियाणा से खासकर काफ़ी नेताओं का टिकट कट रहा है। मान लीजिए आप लगभग दो या तीन सीट ऐसी है जहां पर एमपी टिके हुए हैं। एक तो सिरसा से सुनीता दुग्गल, एक यहाँ पर जो अंबाला की कटारिया सीट रिजर्व है ना, कटारिया की सीट जहाँ पर अभी देहांत हुआ जिसके बाद सीट खाली हुई थी, एक वो सीट, और कुछ और सीट है जहाँ से एमपी कह रहे हैं कि उनके पुत्रों को मौका दिया जाए। राव इंद्रजीत सिंह है या कुछ अन्य लोग हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि वो ऐसे कौन से नेता है जो चाहते हैं कि उनके वंशजों को मौका दिया जाए। इस चीज़ को अगर देखा जाए ना तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर दो एमपी तो विधायकी के इच्छुक है, वो चाहते हैं कि एमपी हम एमपी चुनाव लड़ेंगे ही नहीं। वहीं पर तीन एमपी बच्चों को एडजस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें बात की जाए तो बंतो कटारिया अम्बाला से और सुनीता दुग्गल, इनकी सीटें बिल्कुल पक्की एमपी के चुनाव लड़ेंगी। लेकिन राव इंद्रजीत सिंह है, कृष्णपाल गुर्जर है, जो रमेश चंद्र कौशिक है, जो पारिवारिक राजनीति को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन बीजेपी नहीं चाहती है, इसलिए इनकी टिकट पर भी संशय ही, नाराज़गी व्यक्त करने के लिए क्या पता चुनाव लड़ें नहीं लड़ें, इनकी टिकट को लेकर भी संशय है। वहीं पर कुछ सांसद जो विधायक बनना चाहते हैं, नायब सिंह सैनी है, धर्मवीर सिंह है जो विधायक बनना चाहते हैं, और रोहतक के सांसद डॉक्टर अरविंद शर्मा के तेर बदले हुए हैं तो उनको टिकट नहीं मिलेगा। और वहीं पर आपको बता दें कि अरविंद शर्मा जो है दीपेंद्र सिंह हुड्डा के अपोजिट में चुनाव लड़े थे और दीपेंद्र सिंह हुड्डा को उन्होंने हराया था। उन्हें उम्मीद थी कि सेंटर से उन्हें कोई पद मिलेगा, लेकिन कुछ नहीं मिला, जिसके कारण वो नाराज चल रहे हैं। तो यही है कि बीजेपी दोबारा फिर से मंथन कर रही है, किसको टिकट दिया जाए, किसको टिकट काटा जाए। कुछ नए चेहरे जो एमपी के तौर पर हरियाणा के अंदर पेश किए जा सकते हैं, वो मैं आपके सामने लेकर आऊँगा, वो बताऊंगा। और अगली वीडियो में खासकर मैं चर्चा करने वाला हूँ लोकसभा ओपिनियन पोल के बारे में। दो घंटे बाद ही वीडियो आ रही है, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिए जहाँ पर मैं विशेष रूप से बड़े राज्यों की चर्चा करूँगा। बने रहिएगा HBN 24 news के साथ। लाइक एंड शेयर कीजिए। जय हिंद।